दोस्तों भारत में बिल्लियों को लेकर कई सारी मानिताएं मानी जाती हैं कहा जाता है कि अगर बिल्ली रास्ता काट जाए तो आपके साथ दिन में कुछ ना कुछ अपसगुन गटित जरूर होगा इतना ही नहीं ऐसा होने पर खुद का मन भी घबराने लगता है इनहीं सब बातों के चलते कई सारे लोग तो अपना रास्ता ही बदल लेते हैं वैसे बिल्ली को भारत में जितना अपसगुन माना जाता है उतना ही अच्छा तब माना जाता है जब बिल्ली आपको सपने में दिख जाए जी हाँ बिल्ली का सपने में दिखाई देना काफी शुभमाना जाता है लेकिन या इस बात पर निर्भर करता है कि आप बिल्ली को किस प्रकार से देख रहे हैं या फिर बिल्ली आपको किस प्रकार से देख रही है तो चलिए जानते हैं सपन सास्तर के मताबिक सपने में बिल्ली के दिखाई देने का क्या अर्थ होता है अगर आपको सपने में बिल्लियां लड़ते हुए दिखाई दें तो यह अच्छा नहीं माना जाता है इसका मतलब यह होता है कि आपके साथ किसी का लड़ाई जगडा होने वाला है इसलिए आपको सतर्क रहना चाहिए और ध्यान रहे कि इस समय आप किसी के साथ कोई जगडा या बहंस ना करें कोई इंसान अगर सपने में बिल्लियों को खुद से लड़ते हुए देखता है तो इसका अर्थ या होता है कि आपके अंदर परिवार और समाज के प्रती द्वेश की भावना उत्पन हो रही है जो बिल्कुल अच्छी नहीं है दोस्तों कई बार देखा जाता है कि इस्टूडेंट्स को एक सपना बार बार दिखाई देता है अगर आपने सपने में किसी बिल्ली को बचाते हुए देखा है तो या काफी शुब संकेत माना जाता है इसका अर्थ या होता है कि आपका सही समय जल्द ही आने वाला है और आपको अपने किसी लक्ष को प्राप्त करने के लिए थोड़े ही मेहनत की जरूरत होगी अगर या सपना किसी शातर को आता है तो या इस ओर इसारा करता है कि वह किसी प्रतियोगिता में विजयी रहने वाला है सपने में अगर बिल्ली आपको बच्चों के साथ नजर आए तो या काफी शुबसंकेत माना जाता है क्योंकि ऐसे में आप किसी खास रिस्तेदार या मित्र से जल्द ही मुलाकात करने वाले है बिल्ली को इस प्रकार से देखना काफी अच्छा माना जाता है अगर आप सपने में एक जैसी दो बिल्लियां देखते हैं तो इसका अर्थ या होता है कि आपके संतुलन में कमी आ रही है इस बीच अगर आप अपने परिवार, दोस्तों और कारिस्थल पर काम करने वाले लोगों के बीच संतुलन बनाने की कोशिस में लगे हुए है मगर कभी कभी आप ऐसे में अस्फल भी हो जाते हैं अगर आप सपने में कुत्ते और बिल्ली को आपस में लड़ते हुए देखते हैं तो ये एक अशुव शंकेत माना जाता है इसका अर्थ या होता है कि आपका सामना किसी दुस्मन के साथ जल्द हो सकता है इसलिए आपको अभी फूख फूख कर कदम रखने की आ सकता है दोस्तों आसा है आपको आज की हमारी वीडियो का भी प्रतंद आई होगी अगर आप ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारी वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जैश्री रहा